शनिवार को मुझा पर्णगर में लिंक रोड इस्तित एक रेस्टोरेंट में 3040 टैनिस अकेडमी के संस्थापक अर्नव आलोग गोयल द्वारा प्रेस वारता का अयुजन कर अपने वे अपनी टैनिस अकेडमी के विशे में मीडिया को जानकारी दी गई आलोग गोयल ने बताया कि उन्होंने मुझा पर्णगर में स्कूलिन के दोरान टैनिस खेलना प्रारम किया था इसके बाद उन्होंने देरादून वे दिल्ली में इस खेल की कोचिंग लेकर खेल की बारिक्यों को समझा तता देश में राष्ट्य स्तर के विविन मैच खेलते हुए बयालिस्वी रेंग हासिल की इसके पस्चात वे विश पटल पर अपने पैचान बनाने हेटू योरॉप के फ्रांस वे जर्मनी में गए तता अनेको मैच खेल कर अपने खेल को और भी निखारा इस प्रकार अनेकों देशों में विश उसकतरिया खेलाडियों के साथ खेलने के पस्चात वे इस खेल की दशा अपने देश में सुदार ने हेटू वापत भारत आ गए तता देश में 30-40 के नाम से 3 चैनिस अकैडमी खोलने के सास्ताथ एक अकैडमी स्पेन में भी खोली मुझूदा समय में उनकी एकैडमी देश के अनेक युवाव को इक्षन प्रदान करते हुए उन्हें अंतराष्ट्य स्थर की चैनिस प्रतियोगताओं के लिए तयार कर रही है साथ ही किसी कारणवश उनकी एकैडमी में प्रवेश नया ले पाने वाले फोनहार खिलाडियों को भी उनकी एकैडमी द्वारा व्यूइन प्रकार से सहय तकत के खेल को निखारने में सहयोग प्रदान किया जा रहा है इस विशय में और अधिक जानकारी देते हुए अरनव आलोग गोयल ने बताया से अपना एक करियर बना से जो कि अभी नहीं बन पा रहा है हमारी एक अकैडमी मुझाफण नगर में है एक अकैडमी हमारी दिल्ली में है जो की बहुत ही महत्पूर्ण हिस्सा है टेनिस का हम टेनिस के पहले इंडिया के ऐसे स्टार्ट अप है जो टेनिस की हर सर्विस प्रोवाइड कर रहा है हर किसी के लिए इंडिया यॉरॉप यूएसे हम तीनों जगा की पूरी कंसल्टेंसी देते हैं और तीनों ही जगा हम बच्चों को भेजते हैं मैं खुद मुझाफण नगर से हूं तो मेरा करतब बनता है कि मैं अपने शेहर के लिए कुछ करूँ जो हमने मुझाफण नगर में फीच रखी है वो फंद्रासुर रुपे महीना रखी है जिसमें बच्चे छे दिन हफते में खेल सकते हैं मुझाफण नगर में बिल्कुल स्वोप है अगर मैं निकल सकता हूं बिना किसी टैलेंट के सिर्फ अपने हार्ड वक पे तो आने वाली जनरेशन तो डेफिनेटली में इसादा तैलेंटेड होगी अगर उनको सही गाइडेंस मिले तो वो डेफिनेटली आगे बढ़ सकते करने हैं